किसी ने मुझसे पूछा है कि भैया लोग शादी में इतने पवित्र बंधन में धोखा क्यों दे देते हैं, या किसी की कोई रिलेशनशिप होती है, कोई रिश्ता होता है, उसमें धोखा क्यों दे देते हैं, कैसे दे पाते हैं, किन कारणों से धोखा देते हैं। तो दोस्तों कुछ प्रमुख कारण मैं आपको बताऊंगा, ध्यान से सुनना। ये दूसरों को जज करने के लिए और खुद को सुधारने के लिए सही रखने में आपके काम आएंगे। दोस्तों हर इंसान का ना एक कैरेक्टर होता है। आप एक कैरेक्टर हो, इस दुनिया में एक एक्टर हो, एक कैरेक्टर हो, आपकी एक पर्सनैलिटी है, एक छवि है, जैसे आपको दूसरे देख रहे हैं, जैसे आप अपने आप को देख रहे हो। आपका कैरेक्टर बनता है आपकी वैल्यूज से, सेल्फ कंट्रोल से, सही गलत की डेफिनेशन से, आपके कमिटमेंट से, प्रोमिसेस से, वादों से। जो इंसान आसानी से टेम्पटेशंस में बह जाता है, जिसमें कोई सेल्फ कंट्रोल नहीं होता, जिसके वादों की कस्मों की कोई वैल्यू नहीं होती, कभी भी तोड़ देता है, जो सिर्फ भौतिकवादी चीज़ों की या ब्यूटी की वैल्यू करता है, उन इंसानों का कैरेक्टर बहुत लो होता है, कम होता है। उनकी पर्सनैलिटी बहुत ढीली, बहुत कमज़ोर होती है। ऐसे लोगों को कोई पसंद नहीं करता। आज पसंद कर भी लेगा, भरोसा कर भी लेगा, कल धोखा तो खाना ही है, क्योंकि उनको पिघलने में टाइम नहीं लगता। तो दोस्तों कई लोगों का कैरेक्टर बहुत लो होता है, बहुत निम्न स्तर का, बहुत ख़राब होता है। अब ऐसे पता नहीं चलेगा, पता कब चलेगा? परीक्षा की घड़ी में, अपॉर्चुनिटीज़ में, जब मौका लगेगा। तो एक इंसान से आपने शादी करी, उसने आपसे प्यार किया, आपने उससे प्यार किया, एक कमिटमेंट हुआ, लेकिन उस इंसान ने सिर्फ किसी की सुंदरता के लिए, किसी के पैसे के लिए, किसी की तरफ अट्रैक्शन के लिए आपसे किए हुए जीवन भर के वादे को तोड़ दिया, आपको धोखा दे दिया, आपको रोता बिलखता छोड़ गया, आपकी परवाह नहीं करी, अपने परिवार की परवाह नहीं करी, अपनी इज्जत की परवाह नहीं करी, अपने सम्मान की परवाह नहीं करी, अपने जो रूल्स हैं उनकी परवाह नहीं करी। तो ये दर्शाता है कि उस इंसान का कैरेक्टर खराब है, ढीला है, लूज है, लो है। तो मैं तो कहता हूँ ऐसा इंसान छोड़ गया तो ज़्यादा अच्छा है। जीवन भर एक लूज कैरेक्टर इंसान के साथ रहना बहुत खराब है दोस्तों। वो बार बार ऐसी घटिया हरकतें करेगा, टुच्ची हरकतें करेगा, आपको धोखे देगा, फिर वादे करेगा, फिर वादे तोड़ेगा। इससे अच्छा वो इंसान आज ही चले जाए, उसको धक्का मारो अपनी लाइफ से। दोस्तों दूसरा पॉइंट बड़े ध्यान से सुनना। जब भी कोई इंसान चीटिंग करेगा ना, धोखा देगा, वो उसको जस्टिफाई करेगा। परिस्थिति कुछ ऐसी बन गई थी, उसने मुझे बहका दिया, किसी तीसरे इंसान ने मुझे बहका दिया, नज़दीकियां ऐसे बन गई थी, वो हर तरीके से अपने आप को जस्टिफाई कर देगा और बहुत से लोग उनकी बातें मान भी जाएंगे। लेकिन दोस्तों आपको एक सच बताता हूं, जब पहली बार उस इंसान को उस दूसरे इंसान से अट्रैक्शन हुआ होगा ना, जो आपका अपना था उसको जब किसी और इंसान से पहली बार अट्रैक्शन हुआ होगा ना, उसी समय उसके दिमाग में ये बात आई होगी कि मेरा तो पहले से ही रिश्ता है, ये मैं गलत कर रहा हूँ, ये बिल्कुल गलत है, पाप है, धोखा है। उस पहले मौके पर ही उनके दिमाग में वो बात आ गई होगी और उस बात को किनारे रख के, आपके रिश्ते को किनारे रख के उसकी वैल्यू ना करते हुए, अपने मॉरल्स की वैल्यू ना करते हुए वो इंसान बहता चला गया। उसके बाद अट्रैक्शन बढ़ी, जो भी हुआ, लेकिन वो शुरुआती पल जो थे उस समय उसने जानबूझ के ये हरकत करी और उसके बाद भी जो कुछ किया सब जानबूझ के किया। तो ये कहना कि मुझसे गलती हो गई, गलत बात है, ये एक और धोखा है। तो ऐसे प्रश्न मेरे पास बार बार आते हैं कि भैया वो कह रहा है मुझसे गलती होगी, वो कह रही है मुझसे गलती हो गई। तो एक बात का ध्यान रखना, गलती तो नहीं हुई है। इतने बड़े रिश्ते को जो सालों से चला आ रहा है, जिसकी इतनी वैल्यू है, इतने कमिटमेंट्स हैं, उसको भूल जाना गलती नहीं होती दोस्तों। वो एक सोचा समझा फैसला है, वो एक काबिलियत है। किसी को चीट करने की, धोखा देने की, चोरी करने की काबिलियत है जो इस इंसान को मिली हुई है और हमेशा इसके पास रहेगी। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखना, ये एक सोचा समझा लिया हुआ डिसीजन है। और कई लोग कहते हैं कि मेरे गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड ने शराब पी के नशे में ऐसा कर दिया, तो क्या उन्होंने जीवन भर के लिए नशा करना छोड़ दिया है? तो क्या वो ये कहना चाह रहे हैं कि अगली बार मैंने नशा किया तो भी गलती हो सकती है, मैं नशे में अपने आपे में नहीं रहता, वो ये बात भी कह रहे हैं। थोड़ा ध्यान रखना दोस्तों। हर इंसान के दिमाग पर, आंखों पर एक शर्म का पर्दा होता है। गलत काम करने की शर्म, नाजायज़ काम करने की शर्म, लोगों को फेस ना कर पाने की, खुद को ना फेस कर पाने की, अपनों को ना फेस कर पाने की एक शर्म। इस शर्म की वजह से ही ज़्यादातर लोग गलत काम करने से बच जाते हैं, रुक जाते हैं। कितना ही भाव में बह जाए, एंड मौके पर रुक जाते हैं कि यार मैं दुनिया को फेस कैसे करूंगा, अपनों को फेस कैसे करूंगा। और कोई इंसान आपको चीट कर रहा है, धोखा दे रहा है, समझो कि उसकी आंखों के आगे या तो वो पर्दा है ही नहीं या वो पर्दा हट गया है, वो टोटली बेशर्म बन गया है। मतलब उन्हें जलील होने से, गालियां खाने से, नफरत से कोई फर्क नहीं पड़ता, वो उसको झेलने को तैयार हैं अपने सुख के लिए, अपने आनंद के लिए। और दोस्तों, इतने बेशर्म लोग हमारी सेहत के लिए सही नहीं होते, इस बात का भी ध्यान रखना। दोस्तों, बहुत से कपल्स के बीच में इश्यूज होते हैं, लड़ाइयाँ होती हैं, कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, परेशानियाँ होती हैं, बहुत कॉमन चीज़ है। तो बहुत से लोग जस्टिफाई करते हैं कि मेरा हस्बैंड अच्छा नहीं था या मेरी वाइफ अच्छी नहीं है, इसलिए मैंने चीटिंग करी, इसलिए दूसरे इंसान से शादी में रहते हुए, रिश्ते में रहते हुए मैंने प्यार कर लिया। Two wrongs can not make a right. कुछ गलत हो रहा है उसको सुधारो, उस रिश्ते का अंत करते, बैठ के बात करके, उसके बाद आपको हक मिलता है कि आप आगे बढ़ो। ये कोई जस्टिफिकेशन नहीं है कि रिश्ते में प्रॉब्लम चल रही थी इसलिए मैं इधर उधर चला गया।
ये तो कोई बात ही नहीं हुई। किसी भी रिश्ते में कोई प्रॉब्लम आ सकती है तो इंसान उसको सॉर्ट आउट करेगा ना, बात करेगा, बात से बात नहीं बन रही काउंसलिंग करेगा, लोगों से बात करेगा, लोगों को बुलाएगा, उसके बाद भी बात नहीं बन रही तो फिर अलग होंगे, फिर आगे बढ़ने का सोचेंगे। ये क्या बात हुई कि उस इंसान के रहते रहते उसको धोखा दे रहे हो, चीटिंग कर रहे हो और उसको जस्टिफाई कर रहे हो कि लड़ाई चल रही थी या इनसे बनती नहीं थी। बहुत गलत बात है और मैं इस चीज़ का कभी भी सपोर्ट नहीं करूंगा। धोखा मतलब धोखा, वो गलत है उससे अलग हो, फिर दूसरे इंसान से शादी करो, कोई नहीं रोक रहा। लेकिन शादी में रहते रहते डबल गेम खेल रहे हो आप और लोगों से रिश्ता बना रहे हो, तो वो कभी भी जायज़ नहीं है, न था ना होगा।